हेलो फ्रेंड्स, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि क्रूड ऑयल और USOIL में क्या हमारे नेक्स्ट लेवल्स रहेंगे, कौन सी चीज़ें हैं जो कि इसके ऊपर इम्पैक्ट डाल रही हैं। तो शुरुआत कर लेते हैं कि 26 February 2024 को यानी कि मंडे को क्या रहेंगे इनमें लेवल्स। लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो पिछली यहाँ पे पिछला दिन था उसमें यहाँ पर क्या रहा। आप देख सकते हैं कि पूरा दिन भर जो यहाँ पर थर्सडे का डाटा आया था, हमने आपको टेलीग्राम चैनल पर उसका अपडेशन भी दिया था और टेलीग्राम चैनल पर हमने आपको कहा था कि क्रूड ऑयल के लिए बहुत ही बढ़िया डाटा है और उसके बाद आप देखिए कितना बढ़िया हमें मूव यहाँ पर देखने को मिला है। तो टेलीग्राम चैनल अगर आपने हमारा ज्वाइन नहीं किया है दोस्तों तो लिंक उसका आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। और मैंने आपको कहा था पिछले वीडियो में, पिछले से पिछले वीडियो में कहा था कि यहाँ पर इस लेवल पर जो है स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है और आप देख सकते हैं कि इस लेवल के बाद ये जो है नेक्स्ट डे यहाँ पर नीचे को गिरा है और काफ़ी नीचे यहाँ पर गिरने के बाद ये बहुत नीचे अभी तक आ चुका है। और सेम ऐसा ही आप USOIL में अगर देखें तो USOIL में भी ऐसा ही हो रखा है। USOIL में भी आपको जो लेवल दिया हुआ था बिल्कुल उसे टच करने के बाद यहाँ पर नीचे की तरफ को ये गिरा है और काफ़ी नीचे इसके बाद ये आज के दिन आ चुका है। तो अब हम यहाँ पे बात कर सक-, कर लेते हैं कि यहाँ पर आने का कारण क्या है और नेक्स्ट क्या रह सकता है। तो यहाँ पर सबसे पहला जो कारण है इसके नीचे आने का वो ये है कि यहाँ पर जो फेड ने इंडिकेशंस दी हैं कि वो और डिले यहाँ पर करेंगे इंटरेस्ट रेट को कम करने में, क्योंकि अभी जो जितना भी डाटा आ रहा है वो इकोनॉमी के लिए यहाँ पर उनको ये लग रहा है कि इन्फ्लेशन उससे कंट्रोल नहीं होने वाला और उसकी वजह से अभी वो फ़िलहाल जो इंटरेस्ट रेट है उसको डाउन नहीं कर सकते, क्योंकि अगर वो इंटरेस्ट रेट को डाउन कर देते हैं तो उसकी वजह से यहाँ पर इन्फ्लेशन जो है आउट ऑफ कंट्रोल हो सकता है। इसलिए उन्होंने यही कहा है कि अभी वो डिले करेंगे इंटरेस्ट रेट को कम करना, उसको वो डिले कर देंगे। तो इसका मतलब यह है कि अभी वो इंटरेस्ट रेट नेक्स्ट जो होने वाला है उसमें भी वो थोड़ा सा इंटरेस्ट रेट बढ़ा सकते हैं या फिर उतना रख सकते हैं। तो उसकी वजह से यहाँ पर क्रूड ऑयल में गिरावट हमें देखने को मिले, क्योंकि इंटरेस्ट रेट का को बढ़ाना जो होता है वो इंडस्ट्रीज़ के लिए अच्छा नहीं होता, क्योंकि जब इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया जाता है तो कंपनीज़ को लोन लेना और महंगा पड़ जाता है, उनको और ज़्यादा इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ता है, जिसकी वजह से वो ज़्यादा लोन नहीं लेते और एज अ रिजल्ट जो कंपनीज़ हैं वो पैसे की कमी होने की वजह से जो है वो इतना ज़्यादा ग्रोथ नहीं कर पाती और ना ही वो प्रोडक्शन इतनी कर पाती हैं, जिससे कि जो एम्प्लॉयमेंट है वो भी बाधित होता है। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं उसकी वजह से। तो यहाँ पर क्रूड ऑयल की जो डिमांड है वो भी घटती है, क्योंकि प्रोडक्शन कम होगी तो क्रूड ऑयल की डिमांड भी यहाँ पर घटेगी, प्रोडक्शन की वजह से आयात निर्यात भी कम होगा। तो ये सारी चीज़ें इसमें होती हैं जिसकी वजह से यहाँ पर क्रूड ऑयल जो है उसमें गिरावट, डिमांड की जो संभावना है वो कम हो जाती है, जो डिमांड होती है वो गिरने लगती है, जिसकी वजह से यहाँ पर आप देख सकते हैं गिरावट हमें देखने को मिली है। दूसरा यहाँ पर एक और चीज़ ये है कि जो यहाँ पर फेड ने अभी ये चीज़ ली है, इसकी वजह से जो इकोनॉमिक स्लो डाउन है वो आने की भी संभावना बढ़ रही है, जिसकी वजह से यहाँ पे क्रूड ऑयल जो है उसमें गिरावट देखने को मिल रही है।
तो काफ़ी ज़्यादा गिरावट इन चीज़ों की वजह से हमें यहाँ पर देखने को मिली है। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि हमारे जो नेक्स्ट लेवल है वो क्या रहेंगे। तो मंडे को दोस्तों डाटा भी आ रहा है। अगर आपने हमारी डाटा वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगा और वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें भी सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो वहाँ पर भी आपको लिंक उसका मिल जाएगा। उसमें मैंने बता रखा है कि यूनाइटेड स्टेट्स के मंडे को इंपॉर्टेंट डाटा भी आने हैं, बिल्डिंग परमिट्स का डाटा भी आना है, न्यू होम सेल्स का भी डाटा आना है और उसका इंपैक्ट जो है वो क्रूड ऑयल के ऊपर भी पड़ेगा। डॉलर इंडेक्स के ऊपर तो पड़ेगा ही, लेकिन क्रूड ऑयल और USOIL के ऊपर भी पड़ेगा। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए और उस वीडियो के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपका ट्रेड उस दिन बन सकता है। तो शाम को वो डाटा आ रहा है तो आप उस वीडियो को देखिए और उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अभी फ़िलहाल अगर हम लेवल्स की बात करें तो क्रूड ऑयल में आप इस लेवल को ब्रेक होने दीजिए 6360। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो इसके बाद यहाँ पर सबसे पहले तो जो है लेवल बहुत ज़्यादा यहाँ पे मैं काफ़ी बड़े लेवल यहाँ पर नहीं दे रहा हूँ इस समय। रीज़न उसका यह है कि काफ़ी नीचे गिर चुका है दोस्तों और यहाँ पर अभी से सपोर्ट भी मिल सकता है। तो ये जो एरिया है अभी फ़िलहाल यहाँ पर सपोर्ट इसे मिल सकता है, लेकिन अगर six three nine six three seven seven के नीचे अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग ये देता है वन आवर के टाइम फ्रेम पर, तो उसके बाद हमारा नेक्स्ट टारगेट 6360 यहाँ पर रह सकता है। उसके नीचे भी रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो 6343 रहेगा और ये इसके बाद जहाँ तक मुझे लगता है वो सपोर्ट इसे मिल सकता है अच्छा खासा। और इस, इसके नीचे तब गिरेगा अगर जो मैं आपको डाटा बता रहा हूँ, अगर वो डाटा यहाँ पर जो यूनाइटेड स्टेट्स का जो डाटा आना है वो अगर यहाँ पर जो है वो ज़्यादा आता है, जिसकी वजह से डॉलर इंडेक्स में मजबूती आती है, तो यहाँ पर गिरावट हमें और ज़्यादा देखने को मिल सकती है। 6343 के नीचे रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे 6322 रहेगा और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट हमारा 6292 यहाँ पर रह सकता है। इसके अलावा अगर यहाँ पर ये सपोर्ट लेता है तो ऊपर की तरफ को यहाँ पर सिक्स थ्री यहाँ पर इस लेवल को यानी कि 6409 के ऊपर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आने दीजिए, तो उसके बाद नेक्स्ट टारगेट हमारा यहाँ पर 6446 रहेगा और इसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट 6471 रहेगा। और साथ ही अगर डाटा भी सपोर्ट करता है, जो कि मैं आपको बता रहा हूँ कि मंडे को आना है, तो फिर अगर यहाँ पर अच्छा डाटा आता है क्रूड ऑयल के लिए तो उसकी वजह से यहाँ पर अच्छा मूव हमें 6499 तक भी देखने को मिल सकता है। इसके बाद यहाँ पर इसके बाद बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग यहाँ पर इसे रेसिस्टेंस मिल सकता है। तो ये है क्रूड ऑयल। और जब आप क्रूड ऑयल में ट्रेडिंग करते हैं तो आपको लाखों में मार्जिन रखना पड़ता है। छोटे ट्रेडर्स और नए ट्रेडर्स के लिए दिक्कत होती है और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, जैसे कि जो आवर्स हैं वो भी कम है। तो यहाँ पर USOIL में आप ट्रेडिंग कीजिए, USOIL में फ़ायदा ही फ़ायदा है। सिर्फ साढ़े चार डॉलर से आप ट्रेडिंग की शुरुआत कर सकते हैं, सिर्फ साढ़े चार डॉलर से। और दोस्तों यहाँ पर आपको ट्रेडिंग आवर्स भी ज़्यादा मिलते हैं, पूरा चौबीस घंटे में से तेईस घंटे तक मार्केट चली रहती है, तो आप ट्रेडिंग भी कर सकते हैं।
काफ़ी समय तक। और जिस टाइम मार्केट क्लोज होती है एमसीएक्स की, उस टाइम काफ़ी डाटा आते हैं, जैसे चाइना का डाटा भी आता है और कई बार बारह बजे के बाद रात को वो डाटा भी आता है, तो आप जो है उसमें भी ट्रेडिंग कर सकते हैं, वो अपॉर्चुनिटीज़ भी आप मिस नहीं कर पाएंगे। और दोस्तों आपने जो है एक्सनेस का अकाउंट ओपन करना है और उस पर आपने फॉरेक्स ट्रेडिंग करनी है USOIL में। क्यों मैं आपको एक्सनेस ही क्यों रेकमेंड कर रहा हूँ? क्योंकि एक्सनेस अगर आप गूगल पे भी सर्च करेंगे, दुनिया में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला, सबसे ज़्यादा वॉल्यूम्स फॉरेक्स में अगर होती हैं तो सिर्फ और सिर्फ एक प्लेटफॉर्म पर होती हैं, वो है एक्सनेस। दुनिया का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म बन चुका है एक्सनेस का प्लेटफॉर्म। और दोस्तों यहाँ पर इनका जो कस्टमर केयर सपोर्ट है बहुत ही ज़बरदस्त है। आप ये नहीं एक्सपेक्ट करेंगे उनसे कि वो आपको कोई रिस्पांस ना दें। आपका जो है चैट चैट बॉक्स साइड में उनका होता है वेबसाइट पर, आप उस पर जो है उनसे चैट कीजिए। और कोई भी अगर प्रॉब्लम होती है, जैसे कई बार विड्रॉल की अगर कोई दिक्कत हो गई या फिर डिपॉजिट की, तो आप उनसे बात कीजिए, वो आपको तुरंत सॉल्यूशन दे देंगे। तो यहाँ पर आपने एक्सनेस का अकाउंट कैसे ओपन करना है, यहाँ पर उसके लिए मैंने वीडियोस बना रखी हैं, यहाँ पर आई बटन में आपको वो वीडियोस भी मिल जाएंगी, तो आप जल्दी से उन वीडियोस को देखिए। और साथ ही वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें सबसे ऊपर आपको लिंक मिलेगा एक्सनेस का, उस पर क्लिक कीजिए और सीधा आप वेब पेज पर पहुंच जाएंगे एक्सनेस के, और वहां से आप अपना अकाउंट ओपन कीजिए इन वीडियोस की हेल्प से। इन वीडियोस में बता रखा है पूरा स्टेप बाय स्टेप कैसे अकाउंट ओपन करना है, कैसे मनी ऐड करनी है, कैसे विड्रॉ करनी है। ये यहाँ पर आई बटन में तो मिलेंगे ही, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे वहाँ पर भी आपको ये वीडियोस मिल जाएंगे। और दोस्तों यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं कि USOIL में हमारे क्या लेवल्स रहेंगे। तो यहाँ पर USOIL में डाउन साइड को ये लेवल है और ये जो डाटा आना है दोस्तों उसका भी मैं टेलीग्राम चैनल पर आपको अपडेशन दे दूंगा, वो आपको उसका लिंक भी, टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे आप क्लिक कीजिए और आप उसे भी ज्वाइन कर लीजिए, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और साथ ही दोस्तों सैटरडे और संडे को जब आप ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग करने का कोई भी यहाँ पर प्लेटफॉर्म अवेलेबल नहीं होता, लेकिन एक्सनेस पर आप सैटरडे और संडे को भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। बिटकॉइंस में मीन्स क्रिप्टो करेंसी के जितने भी पेयर्स होते हैं उन उन, उन क्रिप्टो करेंसीज में, वो उन इंस्ट्रूमेंट्स में जो क्रिप्टो करेंसी के इंस्ट्रूमेंट्स हैं उन सब में आप ट्रेडिंग कर सकते हैं सैटरडे और संडे को भी, क्योंकि सैटरडे और संडे को जो है आपकी छुट्टी भी होती है, ज़्यादा टाइम भी आपके पास होता है, लेकिन आपके पास जो है वो प्लेटफॉर्म कोई भी अवेलेबल नहीं होता। तो यहाँ पर आप एक्सनेस पर जो है क्रिप्टो करेंसी में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं सैटरडे और संडे को, और वहाँ से भी आप प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर USOIL में 76.59 के नीचे रेड कैंडल की क्लोजिंग आने दीजिए, अगर आती है तो 76.33 हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा, और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो 76.16 हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा, और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो 75.91 हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा। जबकि ऊपर की तरफ को यहाँ पर 76.92 के ऊपर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट 77.25, उसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो 77.48 हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा। वन आवर के टाइम फ्रेम की हम बात कर रहे हैं ये, और इसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है वन आवर वाली कैंडल की तो फिर 77.72 हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा और उसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल आती है तो 77.97 99 हमारा यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट रह सकता है और उसके बाद यहाँ पर आपको strong support I am sorry resistance यहाँ पर इसके बाद देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों यह है वीडियोस जिनमें हमने आपको बताया और आई होप आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि जब आप वीडियो को लाइक करते हैं तो उससे हमारा जो मनोबल है वो और भी ज़्यादा इंप्रूव होता है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और वीडियो को हो सके तो जितना हो सके उतना शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then have a nice day, good bye and stay safe.